नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है Study with happiness के समारे informative वीडियो में और दोस्तों आज का वीडियो ऐसे लोग के लिए है जो कि OBC केटिगरी को ब्लॉंग करते हैं दोस्तों अगर आप SCST या फिजनल के हैं तो आप इस वीडियो को ऐसे लोग को शेर कर सकते हैं जो कि OBC केटिगरी को ब्लॉंग करते हूँ दोस्तों मुझे एक information मिली थी मेरे ही मित्र के माध्यम से तो मैं आप लोग को बता रहा हूँ और दोस्तों हो सके तो अपने end पे भी आप इसे verify करने की कोशिश करें ठीक है दोस्तों ये जो news है वो ये है कि O level or triple C इसके लिए computer का prescription program चला जा रहा है सरकार के दोरा तो आप इसमें registration करा सकते हैं और O level or triple C आपको free में करा जाएगा ठीक है prescription जो होगा वो free of cost होगा इसमें क्या होना चाहिए जो आपकी वार्षिक आए है वो एक लाग से अधिक नहीं होने चाहिए इसके लिए condition यह है आप इसपे apply कर सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है register yourself क्योंकि यह mobile पर अभी मैं record कर रहा हूँ दोस्तो mobile पर यह ठीक तरीके से website नहीं खुल पा रही है तो आप देख सकते हैं दोस्तो उपर website का link है services online.gov.in इस पर आप जाएंगे तो आप इस page पर खुल जाएंगे और फिर आप registration देख सकते हैं ठीक है नीचे जो है mobile नंबर भी दे रखा है स्री शुशिल दुविदी जी का office assistant mobile नंबर आप देख रहे होंगे यहां पर call करके भी आप पता कर सकते हैं कि किस तरीके से आप लोग का apply करना है और यहां पर आप देखेंगे मैं इस पर करके देखता हूँ अगर चल जाता है तो register yourself मैंने click किया है तो यहां से आगिया है आप अपना नाम, email id, mobile number और password यहां से यह पूरा आप detail करके आप भर सकते हैं आप इसे पूरा procedure आपको पता चल जाएगा अगर आप interested है इस form को apply करने के लिए बशर्त यह है कि आपकी जो आए प्रौन पत्र है उसमें आपकी जो आए है वो एक लाग से कम होने चाहिए मजब परिवार किया है आपकी नहीं आप तो करी ही रहे है ठीक है दोस्तो तो यही मुझे सूचना आप लोग को देनी थी तो हो सके तो आप अपने OBC फ्रेंड जो भी हो वने शेयर करें इस वीडियो को ताकि हो सकता है कि किसी जरूरत पन के काम आ जाए ठीक है दोस्तो तो मिलते हैं हम नेक्स वीडियो में दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि गवर्मेंट जॉब से रिलेटेड जीतनी भी इंफॉर्मेशन और नई रिक्रूटमेंट होती है हम अपने चैनल के माद्यम से आप ल